हजारों समर्थकों के बीच कोलकाता पोर्ट विधानसभा क्षेत्र से TMC प्रत्याशी एवं राज्य के मंत्री Firhad Hakim ने नामांकन भरा। आपको बता दें कि जहां एक तरफ आज पश्चिम बंगाल में दूसरे चरण के चुनाव छिटपुट घटनाओं के बीच संपन्न हो गया है तो वहीं महानगर में चुनावी गहमागहमी अपने उफान पे है। आज सुबह कोलकाता पोर्ट असेंबली से TMC प्रत्याशी Firhad Hakim ने अपने हजारों समर्थकों को साथ लेके अलीपुर के सर्वे बिल्डिंग में जाकर nomination जमा किया। उनके साथ पोर्ट असेंबली के सभी कोऑर्डिनेटर्स के अलावा इनकी पत्नी इस्मत हकीम और तीनों बेटियां भी शामिल हुई। Firhad Hakim की रैली गार्डन रिच के हरिमोहन घोष कॉलेज से शुरू हुई, जो मटियाब्रुज गार्डन रिच होते हुए अलीपुर पहुंची। आपको बता दें कि साल 2011 से Firhad Hakim यहां के विधायक हैं और राज्य के ममता सरकार में वो एक हेवी वेट मंत्री माने जाते हैं।